Hello friends, एक बार फिर वेलकम करता हूँ आपको अपने चैनल पे जिसका नाम है बागवानी। तो फ्रेंड्स, आज की जो वीडियो है वो गुलाब के बारे में है। जैसा कि आप लोगों को पता होगा कि पहले पहला जो एपिसोड था वो मैंने दो चार दिन पहले अपलोड किया था और आप लोगों ने उस पर बहुत अच्छे से उसको देखा, उस वीडियो को समझा। और उम्मीद मैं करता हूँ कि आप लोग ने वैसे ही सारी चीज़ें की होंगी। जिन्होंने नए पौधे मंगाए हैं या मंगाने वाले हैं उनको ये कॉन्सेप्ट पूरा समझ में आ गया होगा। आज आज आपकी तेरह तारीख है, तेरह दिसंबर दो हज़ार इक्कीस। तो आज जैसा कि आप लोग को पता है कि वो प्लांट जो है मुझे छः तारीख को भेजे गए थे और नौ तारीख को मैंने उस पौधे को पाया था और दस को, नौ और दस के बीच में मैंने उसको प्रोसेसिंग और वो पूरा जो है काम करके दस तारीख को मैंने प्लांट कर दिया था। आज तेरह तारीख है, यानी तीन दिन के बाद जो है आज मैं वीडियो बना रहा हूँ। तो आप देख पा रहे हैं कि मैंने जो है ये जो जो पौधे लगाए थे ये आपके टोटल पंद्रह प्लांट हैं। वहाँ से अब एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह और तेरह, चौदह, पंद्रह, ये टोटल पंद्रह प्लांट मैंने मंगाए थे। और इनकी आपको जो ग्रोथ है मैं दिखा दूँ कि आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पे हल्की हल्की ग्रोथ जो है स्टार्ट हो गई है। स्टार्ट क्या है, ये मॉइस्चर की वजह से जो है अपने पौधे पौधे जो है अपने आप को रिकवर कर रहे हैं। और ये आप लोगों को भी ध्यान देना है फ्रेंड्स कि पानी की कमी नहीं होनी चाहिए। फंगीसाइड का एप्लीकेशन आपको वीक में दो बार, तीन बार या हर तीसरे दिन पे आपको करते रहना चाहिए ताकि जो है फंगस का कोई भी प्रभाव इस पे ना पड़े और पौधा बहुत अच्छे से जो है सर्वाइव करता रहे। तो अभी क्या है, तीन दिन हो चुके हैं और तीन दिन के बाद जो हम पहला फर्टिलाइज़र इसमें देना स्टार्ट करेंगे वो है हमारे पास एन पी के बारह इकसठ जीरो का। बहुत सारे लोग कहेंगे अरे सर इससे कुछ होता नहीं है, लेकिन इससे सर बहुत कुछ होता है। अगर आप लगाएंगे, ये फर्टिलाइज़र देंगे अपने पौधों को तो आपको डेफिनेटली जो है बहुत सारा रिजल्ट मिलेगा। जैसे कि मैंने एक बॉक्स में ये एन पी के बारह इकसठ जीरो जो है रखा हुआ है। बहुत सारे लोगों को बारह इकसठ जीरो जो है वो बहुत डिफरेंट कलर में मिलता है या डिफरेंट टाइप में मिलता है। मुझे, मैं एरिज का या ऐसे मैं प्रोडक्ट यूज़ करता हूँ जो भी मार्केट में अच्छे ब्रांड्स हैं, तो उनमें जो है बारह इकसठ आपको बिल्कुल वाटर सॉल्युबल वाइट कलर में मिल जाएगा। तो ये मैं हाफ ग्राम पर प्लांट अपने पौधों को देना शुरू करूँगा। हाफ ग्राम का मतलब है कि ये जैसे इतना मैं ले रहा हूँ, इतना, ये हाफ ग्राम के करीब है। ये हाफ ग्राम के करीब जो है आपको पर प्लांट इसको दे देना है। चाहें तो आप पानी में इसको डाइल्यूट कर लीजिए। जैसे मेरे पास ये एक लीटर का पानी है, एक लीटर का पानी है और मेरे सभी पौधों को, एक गमले को पौधों को जो है दो सौ से तीन सौ एम एल की पानी की ज़रूरत होती है। तो मैं इसमें ये जो है तीन, तीन भाग मैं इसको डालूंगा। जैसे कि मैंने एक डाल दिया और ये ये मैं एक ग्राम के करीब ले लेता हूँ, ये एक ग्राम के करीब ले लेता हूँ तो ये मेरा, ये देखिए ये हाफ लिया और एक और हाफ लिया, यानी ये टोटल तीन प्लांट के लिए मैंने मिक्सचर जो है एक लीटर पानी में तैयार कर लिया। अगर तीन सौ एम एल मुझे एक गमले को देना है तो तीन तिया नौ यानी नाइन हंड्रेड एम एल, यानी टोटल मिला के देखा जाए तो एक लीटर पानी में आप तीन पौधों को खाना दे सकते हैं। यानी आपको डेढ़ ग्राम फीड डालना है और तीन पौधों का खाना मिक्सचर तैयार हो जाएगा। अब इसको क्या करना है कि स्टिक के सहारे हल्का सा जो है, आ, मिला लेना है। जैसे कि ये स्टिक है और इसमें ऐसे ऐसे इसको थोड़ा सा हिलाएंगे तो ये पूरी तरह से डाइल्यूट हो जाएगा और अपने किसी भी तीन पौधों को जो है आप अपना फीड दे सकते हैं। जैसे कि ये एक पौधे को मैंने दिया और ये दूसरे को मैंने थोड़ा सा दिया और ये मैंने तीसरे को दे दिया, ठीक है। तो ये फ्रेंड्स आपको ये तीन पौधों को, आपने तीन पौधों को खुराक दे दी, हाफ ग्राम पर प्लांट में ये फीड पहुंच गया बारह इकसठ जीरो। तो ये आपको वीक में कम से कम दो से तीन बार, चार बार या पाँच बार भी आप ये फीड दे सकते हैं। पर डे के हिसाब से देना चाहें तो भी दे सकते हैं, क्योंकि ये सिंडर है। सिंडर में आपको पर डे भी फीड आप अगर देंगे और हाफ ग्राम से स्टार्ट करना है, जब पंद्रह बीस दिन आप लगातार दे चुके होंगे तो आप एक ग्राम पे शिफ्ट हो जाएंगे। अभी जैसे कि ग्रोथ आप देख रहे हैं हल्की हल्की स्टार्ट हो गई है, पौधे अपने आप को स्टेबल कर रहे हैं, तो हाफ ग्राम फीड इनके लिए पर्याप्त है। पहला फीड तो ये आपको देना है एन पी के बारह इकसठ जीरो का। बहुत सारे लोग M G N O three भी देंगे, M G S O four भी देंगे और भी जीरो बावन चौंतीस भी देंगे। इनफैक्ट मैंने एक दो, दो महीने तीन महीने पहले मैंने एक फीड बनाई थी बेबी फीड करके, उसमें मैंने जीरो बावन चौंतीस का भी यूज किया था। तो वो भी फीड अगर आप चाहते हैं, जिन्होंने नहीं वीडियो देखी मेरे प्लेलिस्ट में जा कर के वो वीडियो देख सकता है। उसमें मैंने फंगीसाइड और भी दो तीन चीज़ें मिला करके मैंने एक मिक्सचर बनाया था, जिससे आपको बार बार फंगीसाइड भी नहीं देना पड़ता है। तो वो फीड भी चाहें तो आप इसमें दे सकते हैं और वीक में दो बार, तीन बार, चार बार भी दे सकते हैं। तो वो भी फीड आप यूज कर सकते हैं, इसे भी आप कंफ्यूज नहीं होंगे कि उसे यूज करें वो बेस्ट है या ये बेस्ट है। मैं तरीके आपको नए नए बताता रहता हूँ, आप जिन तरीकों को अप्लाई करना चाहें। अब जैसे कोई मेरी ये वीडियो देखेगा, पुरानी नहीं देखेगा, तो ये वाली वीडियो से वो अपना ट्राई करे। कोई मेरी सभी वीडियो देखता है, जितने भी वीडियो मैं डालता हूँ, तो वो जो चाहे वो देख देख करके अप्लाई कर सकता है। वो भी बेस्ट रिजल्ट देगा, ये भी बेस्ट रिजल्ट देगा। तो पहला ये फीड है कि आप एन पी के बारह इकसठ जीरो अब देना स्टार्ट कर दीजिए। वीक में दो बार, तीन बार, चार बार, जैसी आपकी सहूलियत है, जितना आपको टाइम मिलता है उस हिसाब से देना शुरू करिए, क्योंकि ये एग्जीबिशन लेवल रोजेस हैं तो इनको स्पेशल ट्रीटमेंट, स्पेशल फीड की ज़रूरत पड़ेगी। इसमें आपको अच्छे से खिलाना पड़ेगा, अच्छे से ट्रीट करना पड़ेगा। दूसरा चीज़ देखिए, एक मैं नई चीज़ ट्राई कर रहा हूँ, ये root king करके है।
ये आपको जो है मार्केट में मिल जाएगा। और ये देखिए यूनिकार्प का जो है ये प्रोडक्ट है root king. इसका बेसिकली काम ये है फ्रेंड्स कि ये जितने भी नए roots होते हैं, फाइब्रस रूट होते हैं, उनको प्रमोट करता है बहुत अच्छे से। और ये आप जो है मार्केट में भी ले सकते हैं। अदरवाइज़ ये पिंटू शर्मा जी का मैं नंबर जो है नीचे दिखा रहा हूँ, आप उनसे भी परचेज कर सकते हैं, क्योंकि ये प्रोडक्ट मैंने उन्हीं से मंगाया है, तो उनसे भी आप परचेज कर सकते हैं। अदरवाइज़ ऑनलाइन में भी ये प्रोडक्ट मिलता है, आप किसी भी एग्रोएशिया डॉट कॉम से या जहाँ से भी आपको मिल जाए, एग्रीटेल से या बिग हाट डॉट कॉम से, तो कहीं से भी आप ये प्रोडक्ट अपना परचेज कर सकते हैं। गूगल पे भी सर्च करेंगे कि root king यूनिकार्प का, तो आपको वो चीज़ दिखाई देगी, तो आप वहाँ से भी इसको परचेज कर सकते हैं। अगर आपके पास नहीं है तो कोई ज़रूरत नहीं है, आपके पास humic acid है, saagrika है, उनका भी यूज कर सकते हैं आप। अदरवाइज़ ये मैं एक नई चीज़ इसलिए यूज कर रहा हूँ क्योंकि इसका रिज़ल्ट बहुत अच्छा है और ये मैंने छः सात महीने पहले मैंने यूज किया था, तो इसका प्रोडक्ट बहुत मतलब काफ़ी अच्छा रिज़ल्ट मुझे मिला। roots बहुत अच्छी आ जाती हैं, जो कि आप नए गुलाब में जब भी, भी जब भी पौधा लगाएंगे नए गुलाब का, तो उसमें नए roots की ही ज़्यादा रिक्वायरमेंट होती है, क्योंकि नए roots आपकी फीड लेती हैं। तो इसका जो है यूज करना है वन एम एल पर प्लांट के हिसाब से आपको सभी पौधों को देना है। जैसे पंद्रह प्लांट हैं तो पंद्रह एम एल आपको ये लेना है और अपने सभी पौधों को जितना भी पानी रिक्वायर्ड हो उसमें इसको डाइल्यूट करके अपने सभी पौधों को ड्रेंचिंग कर देना है, मीडिया में डाल देना है। ये आप सॉइल में भी यूज कर सकते हैं, सॉइल में भी आप वीक में एक बार दे सकते हैं, सिंडर में भी आप वीक में एक से दो बार इसका यूज कर सकते हैं। बेहतर रिजल्ट के लिए आप दो बार यूज करिए। अगर आप चाहते हैं कि आपको रिज़ल्ट अच्छा मिले और ज़्यादा प्रॉब्लम में आप ना पड़े, कहीं भी ऐसे आपके पौधे में ओवर ना हो जाए फीड, तो आप एक बार ही यूज करिए। और जो root king है और जो बारक्साइड है, इनके बीच में गैपिंग क्या होना चाहिए। जैसे अगर वीक में आप तीन बार बारक्साइड दे रहे हैं तो वीक में एक बार इसे देना है, एक से दो बार देना है, तो इनके बीच में कम से कम एक दिन का गैप आप कर सकते हैं, या अल्टरनेट डेज़ पे भी आप इसे यूज कर सकते हैं। इसका कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है कि ऐसा नहीं है कि आपने इसको दिया दूसरे दिन इसको दे दिए, root king को दे दिए तो आपका पौधा मरने लगेगा, ऐसा कुछ नहीं है। आप अल्टरनेट डेज़ पे भी दे सकते हैं। अदरवाइज़ आपको थोड़ा सिक्योर रहना है, सेफ़ रहना है, तो एक दिन के बाद भी इसका उपयोग कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये दो फीड आपको कम से कम एक महीने, पंद्रह दिन, बीस दिन, जैसा भी आप चाहते हैं, जिस हिसाब से आपका पौधा डेवलप होता है, आपको पंद्रह से बीस दिन तक इसे ही देना है। क्योंकि कुछ पौधे ऐसे होते हैं जो पंद्रह दिन में ही बहुत अच्छा डेवलप अपना विकास कर लेंगे। कुछ पौधे ऐसे होंगे जो एक महीने तक आप देने के बाद देखेंगे आप नॉर्मल ग्रोथ पे हैं। तो उस हिसाब से फीड देनी है। ऐसा कोई मैंडेटरी नहीं होता कि आपको सिर्फ पंद्रह दिन ही इसको खिलाना है, पंद्रह दिन के बाद ये बेबी फीड अब इसको जीवन में कभी नहीं देना है। आपको तब तक खिलाना है जब तक कि पौधा पूरी तरह से एक मुकाम पे ना हो, एक अच्छी स्थिति में ना पहुंच जाए, तब जाकर आप दूसरा फीड जो है इसका स्टार्ट करेंगे। दूसरा फीड मैं फ्रेंड्स आप लोगों को के साथ शेयर करूंगा कि उसको कैसे बनाना है। उसको M G N O three की भी ज़रूरत पड़ेगी, उसमें उन्नीस उन्नीस की भी ज़रूरत पड़ेगी। तो बेसिकली ये जितनी भी मेरी अभी कमिंग वीडियोज़ आएंगी इन पंद्रह प्लांट को लेके ही आएंगी, इनमें क्या परेशानियाँ आती हैं, क्या बीमारियाँ आती हैं, क्योंकि ये प्लांट्स मैंने जो मंगाए हैं इसमें कुछ इंडियन ब्रीड भी हैं, कुछ बाहर के भी रोज़ेज़ हैं, कुछ ऐसे हैं जो डिजीज़ रेजिस्टेंट नहीं हैं बिल्कुल भी, कुछ ऐसे हैं जो हार्डी हैं। तो ये पंद्रह प्लांट ओवरऑल मिक्सचर है, तो इसलिए मैं इन पे ही वीडियोस बनाऊंगा ताकि आप लोगों को एक पूरी सहूलियत हो। इन पौधों को बड़ा करेंगे, इन पे फ्लावर्स लेंगे, इनकी प्रूनिंग करेंगे, एक टोटल जो है एपिसोड्स आपकी चलेंगे इन्हीं पंद्रह प्लांट को लेके। तो आज का जो एपिसोड टू था ये इन्हीं पे था कि फ़र्स्ट फीडिंग आप कैसे स्टार्ट करेंगे, फंगीसाइड आपको रेगुलर देते रहना है टिल जब तक आपका पौधा एक अच्छे कंडीशन में ना पहुंचे, क्योंकि अभी पौधे में रिस्क ज़्यादा होता है। तो इसका कोई शेड्यूल नहीं है कि आप आज आज उन्नीस तारीख को देंगे, पच्चीस तारीख को देंगे, ऐसे नहीं। हर तीसरे दिन चौथे दिन पे आपको फंगीसाइड देना ही देना है। काली पीली ऐसे ड्राई ब्रांचेस को हटा के फंगीसाइड तुरंत अप्लाई करना है। ये कुछ खास काम करने हैं आपको। और हाँ, ये जो मैंने जो फीड आपको बताई ये सॉइल में भी आपको यूज करना है। जैसे अगर बारह इकसठ आप यूज करते हैं तो बारह इकसठ सॉइल में वीक में एक बार ही आप दे पाएंगे। अदरवाइज़ अगर आप चाहते हैं दो बार देना तो फोलियर स्प्रे भी कर सकते हैं। और बाकी जो आपका ये root king है, अगर आप इसको मंगाना चाहते हैं तो मंगा सकते हैं, नंबर मैंने दे दिया है। और अगर आप ऑनलाइन में कहीं और से भी परचेज करना चाहते हैं, आपके लोकल मार्केट में मिलती है तो वहाँ से भी आप इसे ले सकते हैं। ये कोई प्रमोशन नहीं है, कोई पेड प्रमोशन नहीं है। जो मैं मंगाया, जो मैं यूज़ किया, मैं उसका रिज़ल्ट आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। तो ये चीज़ें हैं फ्रेंड्स। वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताइएगा। और नेक्स्ट वीडियो में मैं जो इसका दूसरा पार्ट होगा वो एक हफ़्ते या दो हफ़्ते बाद की मैं जो है वीडियो अपलोड करूँगा इन्हीं पंद्रह प्लांट को लेके। जैसा कि आप देख पा रहे हैं पौधे में अब थोड़ी थोड़ी ग्रोथ जो है स्टार्ट हो गई है। ये देखिए सभी में जो है अब थोड़ा थोड़ा ग्रोथ जो है स्टार्ट हो गया है। आप सभी में देख सकते हैं, उसमें भी है, उसमें भी है। तो ये सारी चीज़ें हैं फ्रेंड्स। तो चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक अच्छी सी यूनिक सी इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए बाय बाय फ्रेंड्स।